नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे YouTube channel post info and fun पे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे आप लोग Dop finacle में हाई वैल्यू ऑफ withdrawal की लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस, जो कि एक पर्टिकुलर रिपोर्ट होती है, उस रिपोर्ट में कैसे आप जो है जनरेट कर पाएंगे कि कितनी ऐसी ट्रांजैक्शंस थी जो हाई वैल्यू ऑफ withdrawal के अंदर आती हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि 5000 से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन जो है वो हाई वैल्यू ऑफ withdrawal में आएंगी। तो कैसे आप उस लिस्ट को निकाल पाएंगे वो चलिए आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो आप पर्टिकुलर किसी भी सोल की ये जो है लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस निकाल सकते हैं। तो इसी प्रकार से डिवीज़न ऑफिस या फिर एसबीसीओ इस लिस्ट को निकालता है ताकि वो जो withdrawal है उनकी इंक्वायरी कर सके, उनको चेक कर सके, वो जेन्युइननेस उनकी चेक कर सके। तो चलिए देखते हैं कैसे उनको जो है हम जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों तो दोस्तों ये जो लिस्ट है इसको जनरेट करने के लिए आपने मेन्यू शॉर्टकट में टाइप करना है एच एफ टी आई। तो मेन्यू शॉर्टकट में H F T I press करेंगे और एंटर बटन को प्रेस कर देंगे। उसके बाद देखिए आपके सामने फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन इंक्वायरी ये जो है आपके सामने स्क्रीन आ जाएगी। तो आपको यहाँ पे देखिए जो ट्रांजैक्शन अमाउंट दिख रहा होगा, ट्रांजैक्शन अमाउंट लो, वहाँ पे आपको यहाँ पे दोस्तों मिनिमम जो अमाउंट है आपकी फाइव थाउजेंड रुपीज़ से ऊपर की ट्रांजैक्शन आपने देखनी है या फिर टेन थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन देखनी है। तो जिससे भी अमाउंट से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन आपने देखनी है वो यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद जो आपके यहाँ पे पार्ट ट्रांजैक्शन है, यहाँ पे डेबिट है या क्रेडिट है, तो क्रेडिट की जमा करने वाली ट्रांजैक्शन होंगी। आपको withdrawal चेक करने हैं तो आपको डेबिट के बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद स्टार्ट डेट और एंड डेट दिखेगा। तो स्टार्ट डेट और एंड डेट में आपको वो डेट लेनी है जिस पीरियड के बीच की आपको ये जो लिस्ट है वो निकालनी है। तो आप एक महीने की भी निकाल सकते हैं या फिर आप पर्टिकुलर टेन डेज़ की आपको लिस्ट चाहिए या फिर किसी एक दिन की लिस्ट चाहिए तो वो भी आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। उसके बाद जनरल लेजर सब हेड कोड में आपको जो सेविंग का कोड है या तो वो आप मैनुअली टाइप कर सकते हैं थ्री ट्रिपल ज़ीरो वन, या फिर आप उसके सर्चर पे जाके वहाँ से सर्च कर सकते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ सर्चर पे क्लिक करेंगे तो सभी लेजर कोड आपके सामने आ जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए three triple zero one P O savings account, तो पी ओ सेविंग्स बैंक का ये जन लेजर हेड है, ये कोड आपके सामने आ जाएगा। तो ब्लू कलर के इसके जो है थ्री ट्रिपल ज़ीरो वन पे आपने क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो देखिए एडिशनल क्राइटेरिया आपको दिखेगा। तो यहाँ पे एडिशनल क्राइटेरिया में टुडे ट्रांजैक्शन ओनली के चेकबॉक्स को आपने यहाँ पे अनटिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे गो के बटन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे आप गो के बटन पे क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पे आपकी लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस आ जाएंगी डेट वाइज और अमाउंट के साथ में। तो।
तो यहाँ पे जितनी भी ट्रांजैक्शंस होंगी उस पर्टिकुलर पीरियड में जो आपने सर्च करा है, जैसा हमने सत्रह तारीख से लेके सत्ताईस तारीख के बीच का पीरियड सेलेक्ट करा है ओपन डेट में और क्लोज डेट में, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वो सारी ट्रांजैक्शंस की लिस्ट आ गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहली ट्रांजैक्शन बाय कैश withdrawal की है। उसके बाद यहाँ पे देखिए चेक withdrawal की ट्रांजैक्शन आपके सामने आएगी और आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो यहाँ पे देखिए ट्रांसफ़र की ट्रांजैक्शन है जो कि अकाउंट ओपनिंग में यूज़ हुई है, तो वो भी जो दोस्तों withdrawal तो हुआ है सेविंग्स के अकाउंट से, तो इसलिए वो भी आपको यहाँ पे हाईलाइट होगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप उसकी पूरी डिटेल देखना चाहते हैं अकाउंट नंबर के साथ में, तो जो लास्ट में कलरफुल बटन रहेगा व्यू डिटेल का, उस पर क्लिक करके आप इसकी जो है कंप्लीट डिटेल भी आप देख सकते हैं। इसके साथ में दोस्तों अगर आईपीपीबी अकाउंट से डेबिट होके आपने पीओएसबी स्वीप इन करा है तो वो भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं टू आईपीपीबी, यानी कि ये जो अमाउंट है पाँच हज़ार रुपये की आईपीपीबी अकाउंट में किसी ने स्वीप इन करी है जो कि सेविंग्स अकाउंट से withdrawal हुई है, तो वो भी लिस्ट आपके सामने यहाँ पे आ जाएगी, तो वो भी आप यहाँ पे चेक कर पाएंगे। तो जितनी भी ऐसी ट्रांजैक्शंस होंगी जो पाँच हज़ार से ज़्यादा की जो है अमाउंट्स की होंगी वो आपकी सोल आईडी के अकाउंट की होंगी, तो वो आप यहाँ पे देख पाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर किसी ने यहाँ पे नेफ्ट की ट्रांजैक्शन करी है वो भी आप यहाँ पे withdrawal देख पाएंगे, या फिर नेट बैंकिंग से किसी ने ट्रांजैक्शन करी है तो आप यहाँ पे देख पाएंगे। देखिए जो ई पेमेंट है यहाँ पे किसी ने नेफ्ट की ट्रांजैक्शन करी है और DOPE यानी कि ये इंटरनेट बैंकिंग की ट्रांजैक्शन है, इंटरनेट बैंकिंग से ये ट्रांजैक्शन हुई है, तो सेविंग के अकाउंट से withdrawal हुआ है। कैसे इंटर, इंटरनेट बैंकिंग की ट्रांजैक्शन है कैसे मैंने बताया है आपको। देखिए DOPE इसका जो UTR है ट्रांजैक्शन कोड है, तो DOP के बाद अगर E आता है तो इंटरनेट बैंकिंग की ट्रांजैक्शन है, और DOP के बाद अगर M आता है तो मोबाइल बैंकिंग की ट्रांजैक्शन है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ऐसी कोई भी ट्रांजैक्शन होगी जो डेबिट होगी पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा का, या फिर अगर आप सर्च क्राइटेरिया में टेन थाउजेंड लिखेंगे तो टेन थाउजेंड से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन की लिस्ट आएगी। तो जितने भी अमाउंट आप यहाँ पे डालना चाहें वो आप यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन अमाउंट लो है उसमें आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर आप हाई में भी कोई अमाउंट डालेंगे, मान लीजिए आपने ट्रांजैक्शन लो में पाँच हज़ार रखा है और ट्रांजैक्शन हाई में आपने बीस हज़ार रखा है, तो पाँच से लेके बीस हज़ार के बीच की जितनी भी ट्रांजैक्शन होंगी वो लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। फिर उससे ज़्यादा बीस हज़ार से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन आपके सामने नहीं आएंगी। तो इस प्रकार से दोस्तों आप ये सारी लिस्ट को जनरेट कर सकते हैं। जब आप HFTI को ओपन करेंगे तो आपकी ऑफिस की ही सेट आईडी आपको दिखेगी, लेकिन अगर आपको किसी दूसरे ऑफिस की ट्रांजैक्शन चेक करनी है तो जहाँ पे सोल सेट आईडी लिखा है वहाँ पे आपने दूसरे ऑफिस की जो सोल आईडी है उसको चेंज कर देना है। वहाँ पे आप उसको अपनी वाली सेट आईडी को हटा के दूसरे ऑफिस की सोल आईडी आप वहाँ पे टाइप कर देंगे, तो जो लिस्ट आएगी वो दूसरे ऑफिस की सारी लिस्ट ऑफ ट्रांजैक्शन आपके सामने आ जाएंगी।
तो देखिए यहाँ पे जैसे हम लोग बैक के बटन पे क्लिक करेंगे तो मेन जो हमारी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन इंक्वायरी की जो स्क्रीन है जहाँ पे हमने सारा सर्च क्राइटेरिया डाला था वो आपके सामने आ जाएगा। तो वहीं पे सोल सेट आईडी जो ऊपर लिखा है उस पर आप वहाँ पे सोल आईडी चेंज कर पाएंगे और वहाँ से आप लिस्ट जो है वो जनरेट कर सकते हैं किसी भी पर्टिकुलर ऑफिस की। तो उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।